सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 8 मार्च mahashivratri के तीन महा उपाय, जिसमें से दो उपाय मैंने आपको करके दिखाए हैं इस वीडियो में। कैसे करना है उन उपायों को वो आपको आगे बता देंगे हम। और यदि आपके पास में समय है तो आप एक बार ये उपाय अवश्य ही करके आना शिव जी के मंदिर में जाकर। उपाय आपको किस प्रकार से करना है उसकी पूरी जानकारी देंगे। mahashivratri के दिन जो भी आपकी मनोकामना है उस मनोकामना को बाबा पूर्ण अवश्य ही करेंगे। करना कैसे उपाय, पर उसके पहले वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और इस वीडियो को कर दीजिए अधिक से अधिक शेयर। तो आपको क्या करना है, जिस भी आप शिव मंदिर में जा रहे हो, वो कोई सा भी शिव मंदिर हो, उस शिव मंदिर में जाकर बाबा का श्रृंगार करना है। और श्रृंगार किससे करना है आपको? सफ़ेद पुष्पों से। जैसे कि आप ये सफ़ेद पुष्प देख रहे हो, तो ऐसे प्रत्येक स्थान पर जो शिवलिंग है उस शिवलिंग में प्रत्येक स्थान पर आपको सफ़ेद पुष्प समर्पित करना है। फिर वो गणेश जी का स्थान हो, माता पार्वती का स्थान हो, जगत जननी माँ आद्यशक्ति का स्थान हो, इस पूरे स्थान पर आपको सफ़ेद पुष्पों को समर्पित करना है। जब यहाँ पर सफ़ेद पुष्प समर्पित हो जाए, उसके बाद में आपको सफ़ेद पुष्प समर्पित करने हैं शिवलिंग के ऊपर। जैसे कि आपको दिखाते हैं अभी एक, जैसे कि इस पिक में देखिए किस तरह से बाबा का श्रृंगार हो रखा है। यहाँ पर बाबा का, बाबा के ऊपर लाल पुष्प भी समर्पित है, पीले पुष्प भी समर्पित है, लेकिन हमें लाल और पीले पुष्प नहीं समर्पित करने, हमें केवल और केवल सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है। ज़रूरी नहीं है आप भी इस प्रकार से मालाएं लगाएं शिव जी के आसपास, लेकिन आपको पूरी माता पार्वती की, माता पार्वती के हस्तकमल पर सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है, बाबा के शिवलिंग पर सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है, पूरे शिवलिंग पर आपको सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है। जैसे शिवलिंग होता है, इस पूरे शिवलिंग पर आपको इस प्रकार से सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है कि ये पूरा शिवलिंग अच्छे से सफ़ेद पुष्पों से समर्पित हो जाए। यदि आप ये बाबा का श्रृंगार सफ़ेद पुष्पों से, श्वेत पुष्प से करते हैं mahashivratri वाले दिन, और यदि मान लीजिए कोई ऐसा मंदिर है जिसको आपका ज्ञात हो, जिसके बारे में आपको ज्ञात हो कि ये मंदिर में कोई नहीं जाता, केवल साल में कुछ ही लोग इस मंदिर में जाते हैं, तो उस मंदिर में अवश्य जाना। उस मंदिर के अंदर जाकर प्रदोष काल में बाबा का श्रृंगार करके आना। श्रृंगार करते समय आपके मन में जो भी भाव रहेगा, जो भी कामना रहेगी, वो कामना मेरे भोलेनाथ, मेरे महादेव अवश्य ही आपकी पूर्ण करेंगे। समय लगेगा लेकिन पूर्ण अवश्य ही होगी आपकी वो मनोकामना। श्रृंगार अवश्य ही करना। यदि मान लीजिए आप ये उपाय ना कर सके तो किसी एकांत स्थान में बैठना। जब वो आप उपाय कर रहे हो, श्रृंगार कर रहे हो, तो 108 सफ़ेद पुष्प, फिर वो धतूरे के सफ़ेद पुष्प हो या फिर आंकड़े के सफ़ेद पुष्प हो या और भी कोई सफ़ेद पुष्प हो, अवश्य भी समर्पित करना, अपने मन की अभिलाषा कर कर, अपने मन की कामना कर कर।
यदि मान लीजिए ये उपाय आप नहीं कर सकते शिव मंदिर में, तो आपके आसपास में भी किसी भी वृक्ष के नीचे एकांत स्थान में बैठना, वहीं की मिट्टी को उठाना, उसको शिवलिंग शिवलिंग का स्वरूप देना, जल समर्पित करना बस, और उसके बाद में उसी शिवलिंग का यदि आप सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार कर देते हो तो महादेव आपकी मनोकामना, आपकी कामना, जिस कामना से आप श्रृंगार कर रहे हो बाबा का, वो कामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। देख सकते हो आप, इसी प्रकार से आपको श्रृंगार करना है महादेव का। सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार करना है बाबा का, पूरे शिवलिंग के ऊपर आपको श्रृंगार कर देना है अच्छे से। इस प्रकार से श्रृंगार करते हुए बाबा की आराधना करना, दिल से बाबा से प्रार्थना करना, बाबा आपकी कामना और मनोकामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। श्रृंगार करना मेरे भोले बाबा का। और यदि बन सके तो प्रत्येक शिवरात्रि करके आना ये उपाय, ये श्रृंगार प्रत्येक शिवरात्रि करके आना सफ़ेद पुष्पों से श्रृंगार। अब हम आपको वो दो उपाय बताते हैं जो कि आप, जो उपाय हमने आपको करके बताए हैं। जो भी आपके मन की कामना हो, जो आपके मन की कामना हो, उस कामना को पूर्ण करने के लिए आपको ये उपाय करना है। साथ में यदि कोई ऐसा व्यक्ति है घर में जिसको गुस्सा बहुत आता है या फिर जिसका शराब या नशे की आदत नहीं छूट रही है, उसके लिए ये पहला उपाय है जो हम आपको बता रहे हैं। जैसा कि आप जानते हो, बेलपत्र में एक नीचे डंडी होती है जिसको हम तोड़ देते हैं, ये ठूंठ होता है। इस प्रकार के आपको पांच ठूंठ लेने हैं। ये जो आप देख रहे हो नीचे, इस प्रकार से नीचे का एक छोटा सा ठूंठ आपको तोड़ना है। पांच लेने हैं कुल। अब इनको लेने के बाद में शिव जी के मंदिर में पहुंच जाना है और जिस प्रकार वीडियो में दिखाया जा रहा है उसी प्रकार से आपको करना है। तो आप देख सकते हो ये पांच ठूंठ है। अब ये पांच ठूंठ आपको लेके समर्पित करने हैं शिव जी के चरणों में। चरणों वाला स्थान आप देख ही रहे हो, तो इन चरणों वाले स्थान पर आपको ये पांचों के पांचों ठूंठ समर्पित कर देने हैं। समर्पित करने के बाद में आपको एक कलश जल भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। जब आप जल समर्पित कर रहे होंगे तो जल समर्पित करते समय ये ठूंठ नीचे गिर जाएंगे शिवलिंग से। यदि पाँच में से तीन ठूंठ नीचे गिरते हैं तो आपको तीन उठाने हैं, पांचों के पांचों नीचे गिर जाएंगे तो पांचों के पांचों उठा लेने हैं। और उठाने के बाद में जो व्यक्ति गुस्सा करता है, जिसकी नशे की आदत नहीं छूट रही है, उसको एक एक ठूंठ सब्जी में मिलाकर या किसी भी वस्तु में मिलाकर खिला देना। जितने दिन के हो, तीन दिन के हो, पाँच हो तो पाँच दिन खिलाना, तीन हो तो तीन दिन खिलाना, उसका गुस्सा शांत होगा, उसका नशे की आदत छूट जाएगी। आप देख सकते हो ये सारे के सारे नीचे गिर गए हैं, तो आपको इन सभी को उठा लेना है जहाँ भी वो शिवलिंग से नीचे गिरे हो। इस प्रकार mahashivratri वाले दिन ये उपाय करना है। दूसरा जो उपाय है वो उपाय है दो स्थान पर बेलपत्र और साथ में पांच बार जल, आपके मन की कामना कर कर, आपके मन की अभिलाषा कर कर ये समर्पित करना है। पहला स्थान है भगवान के चरणों का स्थान, माता अशोक सुंदरी से थोड़ा सा नीचे की तरफ, वहाँ पर आपको पहला बेलपत्र समर्पित करना है। बारह महीने की बारह शिवरात्रि ये उपाय करना है। और दूसरा बेलपत्र है भगवान शंकर का शिवलिंग। शिवलिंग पर आपको बेलपत्र समर्पित करना है। जो पहला बेलपत्र समर्पित करा है उस पर आपको पांच बार जल समर्पित करना है। आपके मन की कामना कर कर, आपके मन की अभिलाषा कर कर पांच बार जल समर्पित करना है। जो दूसरा बेलपत्र है जिसकी डंडी आपके विपरीत है, उसके ऊपर भी आपको पांच बार जल समर्पित करना है। एक एक बार करके पांच बार जल समर्पित करना है। जब अंतिम बार जल समर्पित करोगे आप तो अंतिम बार आपको पूरा का पूरा जल भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर, यानी कि जो बेलपत्र है चढ़ाया है आपने, उसके ऊपर समर्पित कर देना है अपनी कामना करते हुए। प्रत्येक महीने की शिवरात्रि पर आपको ये उपाय करना है। बाबा आपकी कामना, आपकी मनोकामना अवश्य ही पूर्ण करेगा। यदि बारह महीने की बारह शिवरात्रि आप ये लगातार उपाय करते हो तो इस प्रकार से आपको ये तीन उपाय जो मनोकामना पूर्ण करने के लिए हैं, किसी व्यक्ति का गुस्सा शांत करने के लिए है, बताए हैं। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर।